नमस्क्रार दोस्तों मैं हूँ अमित तिवारी और एक बाद फिर से स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल अमित बिजनस व्लोग में दोस्तों आज का वीडियो बहुत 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 जादा खास होने वाला है उन लोगों के लिए जो अपना मसाला उद्योग चालू करना चाहते हैं बहुत से लोगों के फोन कॉल सा बहुत से लोगों कमेंट आते हैं हमारे पास कि सर मसाला उद्योग में जो मसाला का formulation होता है उसके बारे में कुछ बताए कि उसको हम किस तरीके से बनाए किस ratio में मिलाए और क्या होता है formulation actually होता गया है तो आज हम उसी चीज के बारे में चर्चा करेंगे कि formulation होता क्या है किस तरीके से तयार होता है क्या जो हम घर पे अपना मसाला बनाते हैं जो मार्केट में मसाले मिलते हैं दोनों में अंतर होता है अंतर होता है तो क्यों होता है क्या material यूज किया जाता है आज पूरी detail उसी के बारे में होगी अगर आप चैनल पर ना हैं तो चैनल को subscribe जरूर कर लीजेगा ताकि आपको हर notification हर जो हम business idea की वीडियो बनाते हैं वो आपके पास पहुँचे और अपने दोस्तों को share करिएगा ताकि उन्हें भी कुछ जानकारी मिले तो चली वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों किसी भी मसाला उद्यो को चालू करने के लिए सबसे main point होता है formulation या normal कोई भी अगर खाने पीने वाला item है या कोई भी ऐसा चीज है जिसको आप चालू करना चाहते हैं तो उसमें होता है स्वाद formulation का मतलब होता है स्वाद अगर आप एक cake बना रहे हैं cake की bakery के अपने शुरुवात की है तो उसमें जो स्वाद आना चाहिए उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए कि हाँ हमें कितना परसेंट vanilla essence डालना चाहिए कितना परसेंट cream लगाना है या अगर आप biscuit की तयारी करने तो उसमें कितने रेशियो में चीनी मिलाना चाहिए कितने रेशियो में एग मिलता है इस तरीके का formula होता है वही चीज से मसाला उद्योग में होती है कि जो हम meat masala तयार करें तो meat masala में कौन सी ingredients डालेंगे जिससे स्वार अच्छा आएगा या गरब masala तयार करें तो गरब masala में कौन सी ingredients मिलाते है जिससे थोड़ा सा कड़कपन रहेगा जो market में masala मिलते है और जो घर में masala मिलते है इन दोनों में difference क्या है बहुत से ऐसे लोगों के सवाल आते है कि सर जो हम अपने घर पे बनाते है वही masala हम बी इस्तेमाल करते है वही market में इस्तेमाल होता है तो दोनों में अंदर कैसे आ जाता है देखिए होता क्या है कि घर पे हम वो masala तैयार करते है जो हमारे पास available होता है उसी को मिला के बना लेते है अपनी ज़रूत के इसाब से मान लिजे हमें सबजी बनानी है हमारे घर में जीरा है काली मिर्च है और एक दो आइटम हो रहे है तो हमने बस जीरा काली मिर्च मिला के बना लिया लेकिन जो market में मसाला मिलता है उसमें एक एक चीज बराबर रेशियो में मिलाई गई होती है बराबर रेशियो में मिलाने का मतलब है कि आपके पास घर पे बनाया, आपने आपके पास घर में जो है, कहते हैं, जावित्री नहीं है, मैंगा इटा में भाई सबके घर में नहीं होता है, 2500 रुपे किलो मिला है, तो जावित्री नहीं है, आपने जावित्री को स्किप कर दिया, लेकिन जो मार्केट का मसाला है, उस जिसा आपको एक जिसा मिलेगा, लेकिन जो हम लोग अपने घर पर मनाते हैं, आज मनाया तो हो सकते सब्जी बहुत अच्छी बन जाती है, कल बनाया तो सब्जी का थोड़ा सा टेस्ट गलो आ गया, तो इस तरीके के थोड़ा सा डिफरेंस रहता है, क्योंकि हम लोग बराब सीखने में, सीखिए, सीखना बहुत सरूरी है, सीखने में हमें भी इतने समय लग गया, तो इतना बनाने में मसाला जो है, उसके बाद जो हमारा फॉर्मला आया, वो अब हम इस गैरंटी के साथ कह सकते हैं, कि मार्केट में कोई भी बड़ा ब्रांड हो, किसी ब्रांड का आपने में लेंगे, जितने भी मसाले में ब्रांड चल रहे हैं, उसके ब्रांड है और हमारा मसाले का जो स्वाद है, आप दूनों से कमपेर करा सकते हैं, बेलकुल टक्कर का है, कोई यह नहीं कह सकता, कि सर यह वाला ब्रांड बहुत अच्छा है, आपका बहुत बैकार है दोनों का मसाला अगर आप हम अपनी तरफ से 20 ही रखने की कोशिस करते हैं 19 रखने की कोशिस बने काता है लेकिन बहुत टककर में है और यही चीज़ जो है मार्केट में बहुत जरूरी है कि आपका जो स्वाब है वो हमेशा अच्छा मिलना चाहिए अधर ब्रैंट के मुकाबले में और हमेशा एक जैसा मिलना चाहिए यही सबसे ज़्यादा दिक्कात आती सबसे ज़्यादा फोन कॉल्स हमार पस ही आते हैं कि सर हमें फॉर्मॉला बता दीजिए कि कैसे बनाए क्या क्या बनाए आज हम आपको बताते हैं सब्जी मसाला में आपका नॉर्मल सभी मसाले वैसे यूज होता है धनिया यूज होता है, जीरा यूज होता है, काले मिर्ची यूज होता है दाल चीनी का इस्तमाल किया जाता है, जावित्री का थोड़ा मातरा में इस्तमाल किया जाता है और इसी तरीकी के Ilachi use हो जाता है मीट masala में भी इसी तरीकी के formulation होता है मीट masala में भी कबाब चीनी का استعمال है कबाबा है और उसके अलावा आपका बड़ी लाइची है छोटी लाइची है सुगंदि थोड़ा सा безमीट masala का फिरव रहर हर्ड होता है हमारा स्वाद अलग कैसे हो जाता है अलग इसलिए हो जाता है कि कुछ चीजे होती है कुछ इंग्रीडियंट्स होते हैं जो इस पेसली मिलाए जाते हैं जैसे सब्जी मसाला है सब्जी मसाला में लस्ण पाउडर का इस्तिमाल किया जाता है मीट मसाला है इनका powder का इस्तिमाल किया जाता है और गेनों का भी कई उसमें इस्तिमाल किया जाता है इसकी अलावा जैसे गरम मसाले में सारी मतलब pure मसाले इस्तिमाल किया जाते हैं उसमें लस्ण का या गरम मसाले में प्याज का या सोट का इस तरीके का इस्तिमाल नहीं होता है, उसमें सिर्फ मसालों का इस्तिमाल होता है, जैसे जावित्री है, जैपाल है, जो हाड मसाले होते हैं, इसमें धनिया का इस्तिमाल गरम मसाला में नहीं किया जाता है, मीट मसाले में भी धनिया का इस्तिमाल कुछ लोग करते हैं लेकिन हम particularly अपने मसाले में नहीं इस्तेमाल करते हैं meat और chicken में चिकन में जो है उसमें अलग तरीके का होता है पनीर मसाला में टमाटर का जो powder होता है उसका इस्तेमाल किया जाता है तो यह सब मसाले हैं इस तरीके से कुछ formulation बनाना पड़ता है आपको कोई company अपना formula नहीं बताएगी हम भी अपना formula नहीं बताएंगे आपको formula आपको खुद बनाना पड़ेगा आपको खुद अपने इसाब से करना पड़ेगा लेकिन हम आपको यह बता सकते हैं कि क्या-क्या ingredients इस्तिमाल किये जाते हैं किस ratio में किये जाते हैं यह आपके ओपर depend करता है या आप अपने इसाब से बना सकते हैं अगर आपको लगता है कि आप बनाने में अक्षक्षम हैं नहीं बना पा रहे हैं formula या आप अपना मसाल अद्योग चालू करना चाह रहे हैं जो स्वाध आना चाहिए एक आद बार हमारे पास कई लोग होना है जिन्होंने अपना अद्योग चालू किया लेकिन सर्थ जो meat मसाला है या जो मुर्गा मसाला है उसका हम स्वाध नहीं दे पा रहे हैं customer की यहीं सिकायत आ रहे हैं कि इस मसाले में स्वाध ही नहीं है इसमें वो स्वाध नहीं है जो एक मुर्गे मसाले में होना चाहिए तो वो सबसे important है उसके लिए सर हम आपको बता सकते हैं कि क्या क्या ingredients इस्तिमाल कर सकते हैं कितने तरीके के ingredients आप इस्तिमाल कर सकते हैं लेकिन कितना percent डालना है किसको किस ratio में डालना है ये आपको अपने तरीके से करना पड़ेगा इतनी help हम आपकी कर सकते हैं कि हम आपको बता सकते हैं कि किया डालना है किस ratio में डालना है या आपको खुद बनाना पड़ेगा इस चीज़ को कोई भी company नहीं बताती है और हम भी आपको इस चीज़ के बारे में नहीं बताएंगे लेकिन आपको ये बता सकते हैं कि क्या-क्या इस्तिमाल कर सकते हैं अगर आपको फिर भी लगता है कि सर हमारा वो काम नहीं हो पा रहा है तो आप अगर हम अपना जो मसाला बनाते हैं आप चाहें तो आप वो भी इस्तिमाल कर सकते हैं आपको हम वो मसाला प्रोवाइड करा देंगे और जो हम अपने मसाले में पैकिंग करते हैं और में चीज़ ही होता है कि हम आपको वही चीज़ कॉंटिनिवस प्रोवाइड कराएंगे बहुत से लोग क्या करते हैं कि सर यहां पर चक्की हैं वहाँ पर मसाला पीशते हैं, उनके आसे हम लेके आते हैं, लेकिन लेकि आप एक बार आए, उसने आपको अच्छा दिया, अगली बार क्या किया, कि उसने कुछ चीजों के रेट बढ़ गया, तो उसने अपना सिस्टम गड़ बढ़ कर दिया, आपका स्वाद गड़ बढ़ पर्टिकुलर पहले आप अपने पर फोकस करिएगा, कि हम अपना टेस्ट डेवलप करने की कोशिश करें, इन केस नहीं होता है, अगर आप नहीं कर पाते हैं, तो आप चाहें, तो हमसे मसाला लेके, हम आपको 25 कि बूरी देंगे, 25 कि पूरी पैकेजिंग होगी, रेट सा अगर आपको जरूरत होगी, तो बताईएगा, आपको बता देंगे, उस रेट में आपको चाहेंगे, ताकि आप भी अपना काम शुरू कर सके, आगे चलके आगर आप शुरू आप में माल लीजे, नहीं बना पा रहे हैं फॉर्मुला, आप सोचते हैं कि अगर हमको मिल ज जाएगा, आप लेना चाहें, तो ले सकते हैं, बिल्कुल रिजनेबल रेट में आपको प्रवाइड किया जाएगा, और आप कोशिश यही करिएगा कि जो इंग्रेडियंट्स पढ़ते हैं, इंग्रेडियंट्स के लिस्ट चाहिए होगी, तो हम आपको भीज देंगे, व फोन नहीं रिसीब हो पाता है, सबसे बड़ी समस्य आईए है, बहुत लोगी कंप्लेंट्स आती है, सर फोन नहीं रिसीब हो पाता है, सर हमारे पास इतना असल में काम है, मसाला का काम है, पापर का काम है, हींक का काम है, इसके बाद यूट्यूब पे वीडियो भी डालते तो उसके तुरूबी फोन आता है, तो फोन पर्टिकुलर नहीं रिसीब हो पाता है, बहुत से लोगों की कॉल्स आती है, जिन वर में 400-500 के आसपास कॉल आती है, जो अखेले हम रिसीब खुद करते हैं, अभी हमें किसी को रखा नहीं है, लड़के रख रहे लें या उनको हम खुदी रिसीब करते हैं, तो जिनका रिसीब कर पाते हैं, उनको कोशिश करते हैं, रिसीब करने का जिनका नहीं रिसीब कर पाते हैं, कॉल बैक अगर टाइम प्री होता है, तो करते हैं, अगर नहीं कर पाते हैं, तो आप WhatsApp मेसेज कर दीजे, जैसे हम प्री होते हैं, अ आप उसको WhatsApp पर लिखके बहें दीजिए, आपको जरूर हम reply करेंगे, पूरी जानकारी देने की कोशिश करेंगे, जितनी हम से help हो सकती है, हम पूरी help करने की कोशिश करेंगे, हम चाहते हैं कि भाई आप भी अपना रोजगार सुरू करें, कामयाब हो जीवन में, और कुप त रख्ये करें, तो जितनी help हम से हो सकती है, वह हम करेंगे, क्योंकि हम लोग का तो सिद्धानती है, सर्वे भवन्त सुखिना, सर्वे संतुनिराम है, सभी सुखी हो, सभी की help करते चलते हैं, और बाकी तो सब उपर वाले के हाथ में है, तो जितना हो सकते हम मदद करने की को आपको कुछ भी चाहिए हो, तो आप हमें phone कर देंगे, description box में हमारा number है, बस समय का ध्यान रखिएगा, 10 बज़े से शाम को 6 बज़े तक phone करिएगा, क्योंकि 6 बज़े के बाद थोड़ा हमारा personal time भी होता है, परिवार के साथ, family के साथ, दोस्तों के साथ, तो इसलिए 10 आपको कुछ जानकारी प्राप्त होई होगी, अगर वीडियो अच्छी लगे, तो आप लाइक कर दीजेगा, और अपने दोस्तों को शेर करिएगा, ताकि उन्हें भी कुछ जानकारी मिल जाए, इसी तरह कि कि यानने वीडियो हम बनाते रहते हैं, कुछ जानकारी वाली, कुछ बिना जंकारि वाली है, जो भी हो सकता है, जो हमें नौलिज में रहता है, जो हमारे दिमाग में आता है, वह मुअने पोशिश करते हैं, बताने कोशीश करते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिएगा, और वीडियो को लाइक जरूँ कर दीजेगा, फिर मिलते है किसी यहने वीडियो में किसी यहने टॉपिक पर तब तक के लिए नमस्कार, जैहिन, जैसी आराम